उत्तर प्रदेश में भोटिया समाज के लोग बहुत बड़ी संख्या में रहते हैं। भोटिया समाज अनुसूचित जनजाति में आता है। आपको बता दें, भोटिया समाज अनुसूचित जनजाति का सर्टिफिकेट बनवाने के लिए भटकता रहता है। सर्टिफिकेट कभी बनता है तो कभी रोक दिया जाता है।
आगरा में भी बड़ी संख्या में भोटिया समाज के लोग रहते हैं। भोटिया समाज अनुसूचित जनजाति में आता है। आगरा जिला प्रशासन के द्वारा भी भोटिया समाज को अनुसूचित जनजाति का सर्टिफिकेट जारी किया जा चुका है, लेकिन बीच-बीच में सर्टिफिकेट बनाना बंद कर दिया जाता है। इस संबंध में भोटिया समाज के लोग जिला मुख्यालय पहुंचे। जिला मुख्यालय पर ज्ञापन भी दिया गया।
हम लोग काफ़ी प्रयास कर रहे हैं, हमारे बच्चों के साइड बना देते हैं फिर बंद कर देते हैं। हाँ, और यहाँ कलेक्टर साहब के यहाँ आते हैं तो वो ये कह देते हैं कि ठीक है तुम्हारी जांच चल रही है। तहसील में पहुँचते हैं तो तहसीलदार जी कह देता है कि डीएम साहब से आदेश करा के लाओ, या लखनऊ से आदेश करा के लाओ। तो हम लोग काफ़ी समय से प्रयास कर रहे हैं, न हमारे बच्चों को वजीफा मिल रहा है और न कोई सरकारी सुविधा मिल पा रही है।
समस्या ये है, हमारे जाति प्रमाण पत्र पहले बना दिए जाते हैं, बनाने के बाद में फिर रोक दिए जाते हैं, फिर ये लोग ये कह जाते हैं ये लोग ये जाति यहाँ पाई नहीं जाती है। हम लोग इसका बहुत प्रयास कर रहे हैं। अगली संख्या सात हज़ार बहत्तर सौ की संख्या जनजाति भोटिया की।
पिछले महीने भी भोटिया समाज को अनुसूचित जनजाति का सर्टिफिकेट आगरा में जारी किया गया था, लेकिन सवाल ये उठता है आखिर बीच-बीच में ऐसा कौन सा आदेश आ जाता है जिसके चलते सर्टिफिकेट बनाना बंद कर दिया जाता है। इससे भोटिया समाज के लोगों को खासी परेशानी होती है। स्कूल कॉलेज में पढ़ने वाले विद्यार्थी भटकते रहते हैं। उत्तर प्रदेश में बड़ी संख्या में अनुसूचित जनजाति के लोग मिलते हैं। भोटिया समाज के लोग भी आगरा में बड़ी संख्या में रहते हैं, जो कि अनुसूचित जनजाति में आते हैं। भोटिया समाज का सर्टिफिकेट एसटी का कभी बनता है, कभी रोक दिया जाता है। लंबे समय से ऐसे ही चला आ रहा है, जिसके चलते भोटिया समाज के लोगों को, उनके बच्चों को खासी परेशानी का सामना करना पड़ता है। भोटिया समाज के लोगों का कहना है कि जब ऑनलाइन सर्टिफिकेट बन चुके हैं, फिर समय-समय पर रोक क्यों लगा दी जाती है। अपने साथी राजीव के साथ राकेश कनौजिया, Sea News Agra.